So here the topic is cryptates. What are cryptates? Cryptates होते हैं पॉली हेट्रोएटम बाईसाइक्लिक मैक्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स, ठीक है, जिनमें क्या होता है पॉली हेट्रोसाइक्लिक, पॉली हेट्रोएटम समझते हो कि जिसमें एक से ज़्यादा हेट्रोएटम होंगे, लाइक ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ठीक है। तो ये होते हैं मैक्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स, ठीक है। बाईसाइक्लिक का मतलब क्या है कि दो साइक्लिक जो है इनमें, इनकी स्ट्रक्चर में दो साइक्लिक रिंग्स जो हैं वो टाइप बनी होती हैं, ठीक है। अब ये क्राउन ईथर से बिल्कुल सिमिलर होते हैं, बट एक चीज़ जो इनमें कॉमन नहीं होती वो ये होता है कि क्राउन ईथर में हमारे पास ऑक्सीजन एंड कार्बन होते हैं, लेकिन यहाँ पे नाइट्रोजन। तो बेसिकली ये जो नाइट्रोजन है ये डिफ्रेंशिएट करता है क्राउन ईथर्स को क्रिप्टेट्स से, ठीक है। इसके अलावा ये काफ़ी अच्छे कम्प्लेक्सिंग एजेंट्स हैं, ठीक है, क्योंकि ये पॉलीसाइक्लिक है तो मेटल को बड़े अच्छे तरीके से सेंटर में बाइंड कर लेते हैं। After cryptates we have podents. Podents क्या होते हैं? एसाइक्लिक होस्ट होते हैं। एसाइक्लिक, अभी देखो ये जो जैसे क्रिप्टेट्स जो साइक्लिक है तो पोडेंट्स क्या होते हैं? जो एसाइक्लिक होते हैं, ठीक है। अब क्या है कि एसाइक्लिक होने की वजह से इनकी जो केटाइन की तरफ एफिनिटी है वो काफ़ी कम होती है। इनके साइक्लिक एनालॉग से अगर हम कंपेयर करें तो इनकी एफिनिटी केटाइन की तरफ काफ़ी कम होती है, ठीक है। बट अगर कोई सूटेबल केटाइन आ जाए तो ये ऐसी रैपिंग कन्फर्मेशन ले लेते हैं। सो, ये कुछ एग्जांपल्स हैं दो पोडेंट्स की। नाउ कमिंग टू आयनोफोर, जो देखो को जो पोडेंट कैल्शियम कैरियर होता है, ठीक है, तो उनका जो बिहेवियर है, मतलब ऐसा कोई कंपाउंड जो है वो 1972 में इंट्रोड्यूस किया गया था, अभी हम उनको पढ़ेंगे। देखो बेसिकली बच्चे क्या होता है, जो पोडेंट्स इंट्रोड्यूस किए गए 1972 में, उनमें जो ग्रुप था वो अमाइड ग्रुप इंट्रोड्यूस किया गया। अमाइ अमाइड या फिर ऐसे कुछ लाइक कह लो आप कि बेंजीन के एनालॉग्स इंट्रोड्यूस किए गए। अभी वो क्यों किए गए, उनका रीज़न क्या था? देखो कोई डिफ़िकल्टी जो है पोडेंट में आ रही थी वो ये आ रही थी कि इनका हाई डिग्री ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी था, क्योंकि ये एसाइक्लिक होता है। एसाइक्लिक होने की वजह से इनमें बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी रहती है, तो बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी के कारण जो है आ, ये बाइंडिंग अच्छे से कर नहीं पाते, ठीक है। तो उस फ्लेक्सिबिलिटी का अवॉइड करने के लिए कुछ रिजिड फंक्शनैलिटी ग्रुप्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस किए गए, लाइक अमाइड, एस्टर, अराइल, ऐसे ग्रुप्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस किए गए जो कि इनकी डिग्री ऑफ बाइंडिंग को जो है वो एलिमिनेट कर दें, ठीक है, और इनकी डिग्री ऑफ ऑर्गेनाइजेशन को इन्हेंस करें। लाइक यहाँ पे देखो ये जो कॉन्जुगेटेड बेंजोइक एसिड है इसको इंट्रोड्यूस इसीलिए करा गया ताकि ये पोडेंट की रिजिडिटी को बनाए रखे और इसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है बहुत ज़्यादा उसको एलिमिनेट कर दे, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे भी क्यूनो जो है मोनो अमीनो ग्रुप्स को इंट्रोड्यूस किया गया, ठीक है। ये ज्विटराइनिक है क्योंकि इसके ऊपर केटाइन एंड अनाइनिक दोनों साइड्स हैं, तो ये ज्विटराइनिक पोडेंट है, ठीक है। ओके, सो So now coming to next the next topic is Larient ethers. What are Larient ethers? ये क्राउन ईथर्स की तरह ही होते हैं, बट यहाँ पे डिफरेंस क्या आता है कि इनमें कोई ना कोई अपेंडेजेस लगे होते हैं। अपेंडेजेस क्या होते हैं कि कोई सेकेंडरी पार्ट जो कि मेन पार्ट के साथ अटैच्ड होएगा। मतलब मैं इसको अगर अपनी सिंपल वर्ड्स में कहूँ तो लैरेंट ईथर्स क्या होते हैं कि क्राउन ईथर्स के साथ जब कोई ऐसी सब्सटीट्यूशन आ जाती है जो कि उसके मेटल आयन एबिलिटी, कम्प्लेक्सेशन एबिलिटी को इन्हांस कर दे, इंक्रीज कर दे, तो हम उनको लैरेंट ईथर्स बोल देते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे गिवन है like this is simple crown, ठीक है, और ये पोडेंट क्योंकि ये ओपन चेन है, ठीक है, ये पोडेंट हो गया। यहाँ पे एज अ क्राउन है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे नाइट्रोजन आ गया तो इसको हम एज अ क्राउन बोल देते हैं। और ये होता है लैरेंट ईथर कि जिसमें ये क्राउन ईथर है एज अ क्राउन, ठीक है, और उसके साथ कोई ना कोई सब्सटीट्यूशन आ गई जो कि इसके मेटल आयन कम्प्लेक्सेशन की एबिलिटी को इन्हांस करेगी, तो हम इसको लैरेंट ईथर बोलेंगे, ठीक है। ये सब्सटीट्यूशन के कारण अभी यहाँ पे लॉग की वैल्यूज़ भी दे रखी हैं, ठीक है। अगर हम बेसिकली इसकी वैल्यू देखें तो मतलब ये है 4.8, ठीक है। ये no doubt simple crown ether और इसके, इसके बीच में है, ठीक है, simple crown ether and podent के बीच में लाई करती है। लेकिन अगर हम इसको एज अ क्राउन से कंपेयर करें तो डेफिनेटली आपको नज़र आ रहा है कि इसकी जो मेटल आयन कम्प्लेक्सेशन एबिलिटी है वो डबल है then this. वो किस लिए डबल है, वो यहाँ पे क्योंकि जो अमीन की बेसिसिटी है वो भी इसको इंक्रीज करती है, ठीक है, और सिमिलरली इसकी जो सब्सटीट्यूशंस हैं वो भी फेवर करती हैं मेटल और लाइगेंड की स्ट्रॉन्ग बाइंडिंग को। So these are Larient ethers. अभी Larient ethers like Larient ether की जो है वो बहुत स्ट्रॉन्ग एफिनिटी है पोटेशियम के साथ। जैसे ये पोटेशियम के साथ बाइंड करती है बॉन्ड्स ब्रेक कर जाते हैं, you will get this kind of substance. आगे ये दो फॉर्मेशंस हैं, एन पेविट, एन पैविट लैरेंट ईथर्स की और ये है सी पैविट, ठीक है। ये दोनों प्रेपरेशंस करनी है, यहाँ पे कुछ नहीं है। जैसे आप टोसाइल क्लोराइड पाओगे इसमें तो ये हाइड्रोजन जो है वो टोसाइल से रिप्लेस हो जाएगा। टोसाइल क्या होता है यहाँ पे गिवन है। फिर आप ये दोनों एक नाइट्रोजन का एनालॉग लोगे और एक कार्बन का, ये जो प्रोडक्ट बनाई है नाइट्रोजन का एनालॉग इसके साथ जैसे लगाओगे तो डेफिनेटली जो यहाँ पे कार्बन है, ठीक है, ऑक्सीजन के साथ वाला ये कार्बन नाइट्रोजन के ऊपर अटैक करेगा और you will get this. इसकी रीअरेंजमेंट से you will get Larient ether. Similarly same है, फाइन। अब जैसे ही आपके पास ऐसे लैरेंट ईथर्स बनते हैं तो आप लोग देखोगे कि ऑर्थो वाला जो है वो सेवेंटी परसेंट है और यहाँ पे पैरा वाला, ये समझ रहे हो ना, ortho meta para, para substitution वाला थर्टी परसेंट है। अब ये ऐसा क्यों होता है? काइनेटिक टेम्पलेट इफेक्ट की वजह से। वो आपके सिलेबस में नहीं है तो उसको हम डिटेल में नहीं पढ़ेंगे।
The next here is ion cavity concept. Ion cavity concept जैसे कि हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, लाइक uh, अगर हमें स्टेबल कम्प्लेक्स चाहिए मेटल एंड लाइगेंड का, तो एक चीज़ जो हमें ध्यान में रखनी है वो यही होगी कि लाइगेंड कैविटी, मतलब लाइगेंड का जो कैविटी का साइज़ है, जो इनकमिंग मेटल है उसके साइज़ को वो मैच करना चाहिए। अगर उनका साइज़ मैच कर रहा है तभी वो उसमें फिट होएगा कैविटी में, और तभी हमारे पास जो है वो एक मेटल आयन का स्टेबल कम्प्लेक्स मिलेगा हमारे पास। ठीक है, so this is the list जिसमें uh, कुछ केटाइंस के डायमीटर्स दिए हुए हैं और इधर हमारे पास ईथर्स, क्राउन ईथर्स के डायमीटर दिए हुए हैं। ठीक है, तो जैसे कि हम लोग यहाँ पे इजीली देख सकते हैं कि पोटेशियम का डायमीटर होता है 266, ठीक है, और क्राउन सिक्स का डायमीटर जो है वो है 267, 260, 286 तक। तो आप लोग देख सकते हो कि इस दोनों का डायमीटर कंपैरेबल है। सो इसीलिए हम लोग 18 क्राउन सिक्स में ज़्यादातर पोटेशियम ही प्रेफर करते हैं क्योंकि इनका साइज़ आपस में मैच करते हैं। इसकी कैविटी का साइज़ ये है और इसका डायमीटर ये है, तो इस ये ईजिली प्रॉपरली फिट हो जाता है इसमें पोटेशियम। लेकिन अगर हम रुबीडियम एंड सीजियम लें तो उन दोनों का डायमीटर जो है वो फिट नहीं हो पाता, because rubidium जो है वो ऑक्यूपाई करता है साइट 119 पिकोमीटर्स के और सीजियम ऑक्यूपाई करता है 144 की, ठीक है, तो इसीलिए जो है वो उसमें इजीली फिट नहीं हो पाते। लाइक like अगर हम फॉर एग्जांपल सोडियम का केस लें, ठीक है, तो सोडियम का जो डायमीटर है वो 190 पिकोमीटर्स होता है, जो कि कम्प्लीटली फिल नहीं हो पाता लाइगेंड में, क्राउन ईथर्स में फिल जो है वो नहीं हो पाता। बट अगर हमें फिलिंग करनी है, मतलब अगर हमें सोडियम को ही फिट करना है, तो फिर उसके लिए क्या होगा कि जब आप लोग सोडियम को उसमें फिट करते हो, यहाँ पे देख सकते हो, तो पांच जो ऑक्सीजन हैं वो तो उसको कम्प्लीटली जो है वो बाइंड कर लेते हैं, लेकिन जो सिक्स्थ ऑक्सीजन है वो एपिकल पोजीशन पे चला जाता है, मतलब जिसकी डायरेक्ट बाइंडिंग सोडियम के साथ नहीं होती। और एट the same time जो सोडियम है वो सिक्स्थ बाइंडिंग किसके साथ करेगा, because हम लोग ये ऑलरेडी पढ़ चुके हैं लैटिस स्पेस में कि सोडियम जो है वो सिक्स बॉन्ड्स बनाएगा यहाँ पे, ठीक है, एट the same time मतलब वो बाइंड करेगा सिक्स एटम्स के साथ। तो यहाँ पे जो सोडियम है वो फिर वाटर के साथ बाइंड करेगा, ठीक है, जो कि इन टर्न जो है आपके किसी के टाइम के साथ लाइक थायोसाइनाइड के साथ अटैच्ड है, मतलब डायरेक्टली जो सोडियम है वो लाइगेंड के साथ अटैच्ड नहीं हो पाता। So this is Ion-Cavity concept कि जो कैविटी का साइज है केटाइन भी उसी साइज का होना चाहिए। The next topic is effect of anion on phase transfer catalyst. Anion का क्या इफेक्ट होता है फेज ट्रांसफर कैटलिस्ट और फेज ट्रांसफर कैटलिस्ट क्या होते हैं? देखो यूजुअली क्या होता है कि जब भी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस की जाती हैं तो जो डिफ़िकल्टी आती है वो ये आती है कि रिएक्टेंट्स मिक्स नहीं होते प्रॉपरली।
लाइक जो है केमिकल रिएक्शन तभी टेक प्लेस करेगा अगर सारे के सारे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स कोलाइड करेंगे आपस में। पर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस में क्या होता है कि जो सबस्ट्रेट होता है लाइक जो रिएक्टेंट होता है, वो यूजुअली वाटर में सॉल्युबल नहीं होता, ठीक है? पर जो न्यूक्लियोफाइल होता है मतलब जो कि अनाइन होता है, वो वाटर में सॉल्युबल होता है। अब क्योंकि एक चीज़ वाटर में सॉल्युबल है, दूसरी चीज़ वाटर में सॉल्युबल नहीं है तो सेम सॉल्वेंट में वो अगर सॉल्युबल ही नहीं है तो वो आपस में रिएक्ट कैसे करेंगे, ठीक है? तो ये जो प्रॉब्लम आती है कि जब दो रिएक्टेंट्स को आपस में क्लोजली लाया जाता है तो उनकी कंसंट्रेशन सेम फेस में बहुत कम हो जाती है, इतनी कम हो जाती है कि वो रिएक्शन इनफैक्ट देती नहीं है, ठीक है? तो उस केस में जो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए यूज़ किया जाता है मेथड उसको हम बोलते हैं phase transfer catalyst phase transfer catalyst में क्या होता है कि कैटलिस्ट को यूज़ किया जाता है ताकि वो न्यूक्लियोफाइल को एक्वस फेस से उठा के मतलब वाटर सॉल्युबल वाले फेस में से उठा के water insoluble like organic phase में ले जाए जिसमें कि सबस्ट्रेट होगा। तो उस केस में वो सबस्ट्रेट के साथ जो रिएक्ट कर पाए, ठीक है? एग्जाम्पल के साथ हम लोग करेंगे formation of one cyano octane like जब आपने लिया मिक्सचर वन क्लोरो ऑक्टेन और एक्वस सोडियम साइनाइड का, ठीक है? एक्वस सोडियम साइनाइड मतलब कि ये पानी में सॉल्युबल और ये पानी में सॉल्युबल नहीं है वाटर में सॉल्युबल नहीं है। तो जब इन दोनों को आप लोग मिक्स करते हो तो कई दिनों तक कोई यील्ड नहीं निकलती, कोई प्रोडक्ट नहीं मिलता। बट जैसे ही आप लोग ऐसा कैटलिस्ट यूज़ करते हो जो कि इसको ट्रांसफ़र कर दे एक फेस में से दूसरे फेस में तो दो आवर्स में आपकी रिएक्शन कंप्लीट हो जाती है। कौन से आप लोग फेस ट्रांसफ़र कैटलिस्ट यहाँ पे यूज़ करेंगे? क्वाटनरी अमोनियम सॉल्ट ठीक है? अभी देखो, यहाँ पे फॉर एग्जांपल सोडियम साइनाइड है हमारे पास, ठीक है? तो सोडियम साइनाइड में क्या होता है कि जो साइनाइड है आ, वो इंटरफेस को क्रॉस नहीं कर पाता। वो क्यों नहीं कर पाता? Because जो सोडियम आयंस हैं एन ए पॉजिटिव आयंस वो सॉल्वेटेड बाय वाटर मतलब वो वाटर सॉल्युबल है, ठीक है? उनकी सॉल्वेशन एनर्जी जो है उन्हें ऑर्गेनिक फेस में जाने नहीं देते, ठीक है? तो अब क्योंकि अगर सोडियम नहीं जा रहा तो साइनाइड भी नहीं जा सकता, ठीक है? क्योंकि नहीं तो इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी कम्प्लेक्स के ऊपर फ़र्क पड़ेगा। तो उस केस में क्या होता है कि अगर हम सोडियम को ना देखते हुए क्वाटनरी अमोनियम सॉल्ट्स को देखें तो उनमें ये जो एल्काइल चेन है ये इतनी बड़ी होती है कि ये पुअरली सॉल्वेटेड इन वाटर हो जाती है, ठीक है? तो उस केस में क्या होता है कि ये जो क्वाटनरी अमोनियम सॉल्ट है ये क्या करता है, ये सोडियम जो है सोडियम को रिप्लेस करके साइनाइड के साथ खुद लग खुद लग जाता है, ठीक है? और फिर ये साइनाइड को अपने साथ एक्वस फेस में से ऑर्गेनिक फेस में ले जाता है और आपकी रिएक्शन कंप्लीट हो जाती है। So this is phase transfer catalyst जिनमें जो है सोडियम आयन तो वो एक्वस फेस में ही रहे, ठीक है? यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वो एक्वस फेस में ही है। बट ये जो क्वाटरनरी अमोनियम सॉल्ट है, इसने क्या करा, अनायन को अपने साथ ही ऑर्गेनिक फेस में ले गया, जिधर की वो रिएक्टेंट के साथ रिएक्ट करा और you get the productive result, ठीक है? सो, इसके बाद आ जाता है crown ethers and other cryptates.
सो, uh, अभी हमें यहाँ पे पता है कि कुछ क्रिप्टेंट्स लाइक काफ़ी सारे क्रिप्टेंट्स जो होते हैं वो uh, सिर्फ सर्टन केटाइंस को ही सराउंड करते हैं, ठीक है। तो लाइक uh, अगर हम केसीएन की बात सो क्राउन ईथर्स में क्या होता है, देखो हमें पता है कि जो क्रिप्टेंट्स होते हैं लाइक कुछ क्रिप्टेंट्स जो होते हैं वो सिर्फ कुछ केटाइंस की एंट्री को अलाउ करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे हमने ये एटीन क्राउन सिक्स लिया, ठीक है, एटीन क्राउन सिक्स को जैसे पोटेशियम साइनाइड के साथ रिएक्ट करवाया तो ये हमें नया सॉल्ट दे देता है ये वाला, जिसमें कि अनाइन तो साइनाइड ही रहता है, सेम रहता है, बट केटाइन अब जो है वो बीच में बाइंड करके एक बड़े स्पीशीज में कन्वर्ट हो चुका है, ठीक है, जो कि वाटर इसको स्टेबलाइज नहीं कर पाता बट इसको पोटेशियम जो है वो अच्छे से स्टेबलाइज कर पाता है, ठीक है। अब हमें पता है कि जो केटाइंस होते हैं वो क्या होते हैं, लाइक ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में, वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स उनको ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। अब हमें पता कि हालाँकि जो पोटेशियम साइनाइड जो एक सॉल्ट है, ठीक है, वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में सॉल्युबल नहीं होती, बट ये जो केटाइन है ये तो अट्रैक्टेड है टुवर्ड्स ऑर्गेनिक सॉल्वेंट, ठीक है। तो जो क्रिप्टेड सॉल्ट होती है जो कि सॉल्युबल होती है काफ़ी सारे ऐसे सॉल्वेंट्स में, ऐसे केसेस में हमें क्या चाहिए, हमें एक्वस फेस चाहिए ही नहीं, ठीक है, क्योंकि this is attracted by organic solvent. उस केस में हम ऑर्गेनिक एक्वस फेस नहीं लेते, सिंपली हम क्या करते हैं अपने सॉल्ट को ही ऑर्गेनिक फेस में डाल देते हैं ताकि रिएक्शन अच्छे अच्छे से जो है वो प्रोसीड हो पाए। तो सूटेबल क्रिप्टेंट जो होते हैं जिनको कि यूज़ किया जाता है like rate of reaction increase करने के लिए, वो ये सारे क्रिप्टेंट्स को यूज़ किया जाता है, ठीक है। जिन केसेस में ये वाले सॉरी न्यूक्लियोफाइल्स होते हैं, ठीक है, उन क्रिप्टेंट्स को यूज़ किया जाता है। ऐसे ही ये दोनों एग्जाम्पल्स हैं उसकी, फाइन। अच्छा, आगे आ जाती है एक आयन पेयर। आयन पेयर के देखो, देखो कैटलिस्ट जो हमने अभी अभी पढ़े हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं बेसिकली अनायंस को ऑर्गेनिक फेस में लेके जाते हैं, ठीक है। बट अनायंस को ऑर्गेनिक फेस में लेके जाने के साथ साथ एक और फैक्टर होता है जो कि क्या होता है कि लाइक देखो हमें पता है पोटाशियम या सोडियम सॉल्ट्स हो गया काफ़ी सारे अनायंस का, ठीक है, ये क्या होते हैं, ठीक है, ये ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में डिजॉल्व हो जाते हैं, ठीक है, बट इनका स्टिल जो रिएक्शन है वो बहुत कम, मतलब बहुत स्लोली रिएक्शन होता है। तो रीज़न क्या रहता है उसमें कि ये जो अनायंस है ना, ये एज सच अनायंस नहीं एक्ट करते, ये आयन पेयर में एक्ट करते हैं, ठीक है। लाइक ये जो अनायंस हैं किसी ना किसी केटाइन के साथ बाउंडेड होंगे, ठीक है, उस केस में they are not free to attack. तो इसका जो गुड एस्पेक्ट है वो क्या रहता है कि आयन पेयरिंग जो होती है ना, आ, ये क्वाटरनरी आयंस में काफ़ी कम होती है, ठीक है। तो क्वाटरनरी आयंस में जो है वो अनायंस फ्री होते हैं अटैक करने के लिए, तो उन केसेस में क्वाटरनरी आयंस में हम जो कि अनायंस हैं उनको नेक्ड अनायंस भी बोल देते हैं because they are free to attack.
ओके फाइन तो आगे आ जाता है, देखो जो कैटलिस्ट हैं, ठीक है, जिनको मैंने अभी ऊपर एक्सप्लेन करा that are soluble ठीक है। तो ऐसे ही कुछ और भी होते हैं लाइक पॉलीस्टायरीन रीजन्स हो गया एल्यूमिना सिलिका जेल ठीक है। जो कि इनसॉल्युबल फ़ेज़ ट्रांसफ़र कैटलिस्ट माने जाते हैं, इनको ट्राईफेस बोल ट्राईफेस भी बोला जाता है। इनके यूजेस क्या होते हैं कि एक तो इनमें इजीली प्रोडक्ट आ जाता है, दूसरा क्या रहता है कि जो कैटलिस्ट है ना, उसकी रिकवरी बड़ी ईजी होती है लाइक फिल्ट्रेशन करके आप लोग जो अपना कैटलिस्ट दोबारा से रिटेन करके रख सकते हो। So next topic is sandwich formation sandwich formation sandwich formation में होता है कि देखो कई बार क्या होता है कि टाइन का साइज़ इतना बड़ा हो जाता है कि वो जो है वो कैविटी के अंदर लाई नहीं करता, ठीक है? तो अगर वो कैविटी के अंदर लाई नहीं करेगा तो उस केस में स्टडीज़ ने ये शो करा है कि उस केस में जो है वो वन इस टू टू का sandwich complex sandwich type complex बन जाता है कि जिस केस में दो लाइगेंड्स रहते हैं और दोनों लाइगेंड्स अपनी इंटरेक्शन से बीच में जो है वो किटाइन को बाइंड करते हैं, ठीक है? हालाँकि स्टडीज़ ने कुछ ऐसे क्राउन ईथर्स के अनाइंस तो नहीं एक्सप्लेन किए। स्टडीज़ के अकॉर्डिंग तो लाइक टेट्राफिनाइल बोरेट अनाइन हो गया टेट्राफ्लोरोबोरेट अनाइन हो गया, ऐसे ऐसे जो लाइगेंड्स हैं वो शो करते हैं sandwich complexes but apart from this जो कुछ क्राउन ईथर्स हैं वो भी सैंडविच फॉर्मेशन शो करते हैं, ठीक है? फॉर एग्जांपल फिफ्टीन क्राउन फाइव की अगर हम बात करें बेंजो फिफ्टीन क्राउन फाइव की one two three four five this is benzo benzene benzo crown five तो अगर आप बेंजो क्राउन फाइव में पोटेशियम को फिट करने की कोशिश करो तो पोटेशियम उसमें फिट नहीं होता because उसकी कैविटी के अकॉर्डिंग पोटेशियम का साइज़ बड़ा होता है। तो उस केस में क्या होता है कि एक्सरे क्रिस्टलोग्राफिक मेथड से इसका ये स्ट्रक्चर पता चला है कि पोटेशियम जो सेंटर में रहता है और दोनों साइड से ऊपर लाइक पोटेशियम सेंटर में होगा, एक साइड ऊपर क्राउन ईथर और एक साइड नीचे क्राउन ईथर, ऐसे सैंडविच कम्प्लेक्स बन जाता है जिसकी ये स्ट्रक्चर होती है, ठीक है। ये उन्होंने शो करा वो डॉटेड लाइन से कि ये नीचे वाला कम्प्लेक्स है, ये बीच में फिर आता है किटाइन और फिर ये ऊपर वाला कम्प्लेक्स, तो ये एक सैंडविच टाइप बन जाता है। अभी क्या लाइगेंड कॉन्फ़िगरेशन का जो है वो क्या इफ़ेक्ट आता है अगर लाइगेंड लाइगेंड कॉन्फ़िगरेशन चेंज करती है तो डेफिनेटली इसका आ, जो है वो लाइगेंड की ज्योमेट्री के ऊपर फ़र्क आएगा ही आएगा। अच्छा बट कई बार क्या होता है लाइक ज़रूरी नहीं होता कि साइज़ ही बड़ा हो तभी सैंडविच फॉर्मेशन होती है। कई बार ऐसा होता है कि साइज़ भी कंपेरेबल होता है बट स्टिल जो है वो सैंडविच फॉर्मेशन काइंड कम्प्लेक्सेस बन जाते हैं। तो यहाँ पे it is worth mentioning that like for example.
हम्म, अगर हम बात करें एटीन क्राउन सिक्स की, ठीक है, या फिर बेंजो फाइव फिफ्टीन क्राउन फाइव की ही बात करें, ठीक है, तो उस केस में क्या होता है कि वो सोडियम को भी अपने अंदर जो फिट नहीं होने देता, हालाँकि सोडियम का साइज़ उससे कंपेरेबल होता है। तो उसका रीज़न क्या रहता है कि जो लाइगेंड में अनायंस हैं उनकी एबिलिटी ही नहीं है कि वो सोडियम को बाइंड कर पाए। तो ऐसे भी कई केसेस होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ साइज़ का फैक्टर रहता है। सो उन केसेस में भी Sandwich complexes बनते हैं। So this ends your chapter. Thank you very much.